हेलो फ्रेंड्स, मैं गीता। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी बिल्कुल ही चीप रेट में flower pot बनाने के लिए जो हमारे घर के आसपास ही रहते हैं, ख़रीदने भी नहीं पड़ेंगे अगर ख़रीदेंगे भी तो बहुत ही चीप रेट में मिलेंगे। तो जो पानी के ड्रम होते हैं बड़ा सा बीस लीटर का, तो वो आप ख़रीदेंगे अगर तो उसको करीब पंद्रह से बीस रुपये तक लगेंगे। उसी को काट के आप सुंदर से flower pot बना सकेंगे और बहुत ही मजबूत होंगे। तो ये पानी का ड्रम देखिए, मैं काट के आप लोगों को बता रही हूँ। ऐसे कोई लोहे का सामान गर्म कर लेना है या आपके पास अगर ड्रिल मशीन हो उससे भी कटा जाएगा। तो ऐसे काट के आप इसमें फ्लावर लगा सकते हैं, फ्लावर प्लांट लगा सकते हैं और ये बहुत ही मजबूत होते हैं। तो यहाँ पे होल करने हैं तो कोई लोहे का सीख वगैरह गर्म करके ऐसे होल कर ले। और जो हम लोग flower pot कीनते हैं बाज़ार में वो भी अच्छे होते हैं, लेकिन इतने मजबूत नहीं होते हैं। और ये जो पानी का ड्रम होते हैं पुरानी सी जो पानी सप्लाई करते हैं, उन लोगों से आप बताएंगे तो उनको आप दस से पंद्रह रुपया देंगे तो आपको एक ड्रम दे देंगे। तो एक ड्रम से दो हिस्सा करके दो पॉट बना पाएंगे आप लोग, ऐसे करके काट के उसके बाद थोड़ी होल कर लेनी है। तो अगर इतना बड़ा ड्रम करीब बारह से तेरह इंच इस, इसके लंबाई और चौड़ाई में भी ज़्यादा होती है, तो इतना बड़ा पॉट ख़रीदने जाएंगे तो मार्केट में करीब सत्तर से अस्सी रुपया लगेंगे। अगर हमारे पास ऐसे पंद्रह से दस रुपये में मिल जाते हैं तो कोई बुरी बात नहीं है। देखिए, और आप थोड़ी सी ऊपर से काट दे तो ये अठारह उन्नीस लीटर की ड्रम बन जाएगी और ये बहुत ही मजबूत होती है। तो मैं बहुत सारी ख़रीद के रखी हूँ। देखिए, मेरे को दस रुपया करके पड़े हैं। जो पानी सप्लाई करने आते हैं उन लोगों से बोल देने से आप लोगों को इतने कम में दे देंगे, या तो हमारे पास रहते भी हैं जो पानी पीते हैं वो ड्रम सब। तो ये सब फेंका हुआ चीज़ है, उसी से आप अच्छे से flower pot बना सकते हैं या फ्रूट का प्लांट लगा सकते हैं। ऐसे करके काट ले गरम करके कोई लोहे का चीज़। और मैं जो ये एक को दो भाग की थी तो उसको भी लगा दूँगी। देखिए, जो उसका मुंह का हिस्सा है काट दी हूँ तो बड़ा सा यहाँ पे होल है, तो उसी का जो ऊपर का हिस्सा है उसमें से एक टुकड़ा काट के यहाँ पे लगाऊंगी बड़ा सा होल में। या तो आप इसमें बड़ा सा पत्थर ठिकड़ी रख दे पाएंगे, तो मैं उसी प्लास्टिक से काट के इसको ढक दी हूँ। देखिए, तो एक ड्रम से दो हिस्सा करके आप बना पाएंगे दो पॉट। तो ये दो पॉट ख़रीदने से मार्केट में करीब सत्तर से अस्सी रुपये पर पीस पड़ेंगे। तो मैं देखिए दो बनाई हूँ, आप लोग भी ऐसे करके बना सकते हैं। और इसको एक बनाई हूँ ऊपर से थोड़ी सी काट के, और जो ऊपर वाला हिस्सा बचते हैं उसको भी आप हैंगिंग करके कोई फ्लावर उसमें लगा सकते हैं जो झूलते हैं।
ऊपर लटकाने के लिए तीन होल करके उसमें आप रोप बाँध दें या तो कोई और चीज़ से बाँध दें, उसको हैंगिंग बना सकते हैं। तो बहुत ही चीप रेट में पड़ते हैं ये और बहुत ही मज़बूत होते हैं, बहुत दिन ये चलते हैं। तो आप लोग के आसपास अगर ऐसे ड्रम पड़े होंगे, फेंके होंगे तो आप उठा के ऐसे flower pot बना सकते हैं फ्रूट के लिए, फ्लावर के लिए। और ये जो चॉकलेट का डिब्बा होते हैं बड़े से, ये करीब पाँच लीटर का जैसा है, तो इसको भी आप आराम से बना पाएँगे। वो ये सब फेंके हुए सामान होते हैं, जो चॉकलेट के डिब्बे रहते हैं, हमारे आसपास जो मोदी खाना का दुकान होते हैं, वहाँ पे मांगने से आराम से मिल जाएगी। दस पाँच रुपया देने से वो लोग दे देते हैं तो उसमें भी आप होल करके प्लांट लगा सकते हैं। तो आपके घर के आसपास ही बहुत सामान पड़े रहते हैं तो आप लोग थोड़ा देखिए, देख के आप उसी में आप अपना प्लांट लगाइए तो कचरा भी कम होंगे। wastematerial से बहुत सारा अच्छे अच्छे सामान बना पाएँगे आप, प्लांट लगा पाएँगे या और भी कुछ बना पाएँगे ये डब्बे सबसे। तो मैं एक आप लोगों को दिखा रही हूँ, मैं ऐसे बहुत सारे डब्बे काट के बनाई हूँ, ख़रीदती भी हूँ, लेकिन ये ज़्यादा सस्ता पड़ता है तो मैं इसी को ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ। तो एक प्लांट लगा के दिखा रही हूँ, ये देखिए ऐसे करके लगा दे रही हूँ। तो ये हो गया एक फ्लावर के लिए पॉट। तो आप लोग भी ऐसे ही करें और अपने आसपास सफाई रखें और wastematerial का इस्तेमाल करें। तो बाय फ्रेंड्स, thank you.